हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड देखिए, आज के इस लेक्चर में हम सभी कवर करेंगे ज्योग्राफी का टॉपिक वाइज में भारत का पर्वत के बारे में। भारत के पर्वत से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे वो सारा क्वेश्चन को इसमें मेंशन किया गया है, शामिल किया गया है। तो आप सभी आज के इस क्लास को कंप्लीट जरूर कवर कर लीजिएगा। ये बिहार फायरमैन, बिहार मद्य निषेध सिपाही और बिहार कांस्टेबल सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी कंप्लीट जरूर कवर करके जाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। क्लास में जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी क्लास हो नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। आइए फर्स्ट क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत है। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Right answer option number B हो जाएंगे हिमालय। भारत के उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है फ्रेंड? तो हिमालय है, आप सभी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, हिमालय पर्वत एक मुख्य प्रकार है। तो फ्रेंड आप सबको पता होंगे हिमालय पर्वत जो है ये एक बलित पर्वत है, यानी ऑप्शन में बी को हम सभी यहाँ टिक कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी। बलित पर्वत है हिमालय पर्वत जो कि उत्तरी सीमा पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है फ्रेंड? दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है संसार की। पहले तो आप सभी को पता होंगे माउंट एवरेस्ट है, तो हम सभी कह सकते हैं गॉडविन ऑस्टिन। ये क्या है? संसार की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है जिसे के टू के नाम से भी जानते हैं हम सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन फोर, भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है फ्रेंड? तो देखिए भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी के टू ही है, गॉडविन ऑस्टिन ही है, याद रखिएगा आप सभी के टू। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन फाइव, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? तो देखिए भारत का सबसे सर्वोच्च पर्वत शिखर की बात करें तो ये कंचनजंगा है, ध्यान रखिएगा। कंचनजंगा कहाँ पे है? सिक्किम में है। Option number D right answer रहेंगे। नंदा देवी कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। एवरेस्ट ये हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और ये विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालय पर्वत चोटी असम राज्य में स्थित है फ्रेंड?
तो देखिए हिमालय की पर्वत चोटी जो है ये असम राज्य में कौन सा है? तो हम सभी कह सकते हैं नामचा बरवा पर्वत जो है फ्रेंड ये कहाँ पे है? तो असम राज्य में स्थित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्वेश्चन क्लियर है, याद रखेंगे आप सभी। नामचा बरवा कहाँ पे है? असम राज्य में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं question number seven. Question number seven ये बन रहे कि हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है फ्रेंड? तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि हिमालय की उत्पत्ति जो हुई है ये किस भूसन्नति से हुई है? टेथिस भूसन्नति से हुई है। यानी ऑप्शन नंबर डी को हम सभी, सॉरी ऑप्शन नंबर ए को यहाँ टिक कर सकते थे, टेथिस भूसन्नति से हिमालय की उत्पत्ति हुई है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर एट, बद्रीनाथ अवस्थित है। तो ये अवस्थित है कुमायूं हिमालय में। कहाँ पे है? कुमायूं हिमालय में है, जो कि उत्तराखंड राज्य में है बद्रीनाथ। किस राज्य में? उत्तराखंड राज्य में है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है फ्रेंड। तो देखिए कुल्लू घाटी जो अवस्थित है यह अवस्थित है धौलाधार तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच में। कहाँ पे है? धौलाधार तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है कुल्लू घाटी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला मंदिर स्थित है? सबरीमाला मंदिर अभी जो कि चर्चा में था, ये किस राज्य में स्थित है फ्रेंड? तो right answer option number C हो जाएंगे, केरल राज्य में स्थित है। जो भी ऑप्शन नंबर सी को टिक करे बिल्कुल राइट आंसर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। आइए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड आपको पता होंगे गुरु शिखर चोटी जो है ये अरावली की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और ये है राजस्थान राज्य में, ध्यान रखिएगा आप सभी। किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, सेवराई पहाड़ियां कहाँ अवस्थित हैं? तो right answer option number D हो जाएंगे, तमिलनाडु में स्थित है। कौन सा पहाड़ियां? सेवराई पहाड़ियां। क्वेश्चन क्लियर है, ध्यान रखिएगा आप सभी। सेवराई पहाड़ियां कहाँ स्थित हैं? तो डायरेक्ट आप सभी कहाँ मारेंगे? तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है?
Right answer option number D हो जाएंगे नंदा देवी। नंदा देवी पर्वत जो है फ्रेंड ये उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। आइए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। हिमालय का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो अभी आप सभी को बताएं कि कंचनजंगा जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये है सिक्किम राज्य में। ध्यान रखिएगा सिक्किम राज्य में स्थित है। सिक्किम कहाँ पे है? तो ये आपका जो है कि ये आपका नेपाल है, यहाँ पे ये सिक्किम है, और उसके बाद यहाँ से जो गुजरता है वो क्या है, ऊपर में भूटान है, उसके बाद यहाँ से अरुणाचल प्रदेश का सीमा चालू होता है, और ये नागालैंड होते हुए बांग्लादेश को घेरते हुए इधर से फिर आपका क्या आ जाते हैं, आ, दक्षिण की तरफ चल जाते हैं। तो ये आपका क्या है, सिक्किम है, ये भूटान देश है, ये नेपाल देश है, और इसके ऊपर में चाइना है। तो ध्यान रखिएगा ये अरुणाचल प्रदेश है। तो यहाँ पे है सिक्किम और यहीं पे स्थित है कंचनजंगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? Right answer option number B हो जाएंगे कुमायूं हिमालय है। ध्यान दीजिएगा आप सभी, क्वेश्चन क्या है, सतलज एवं काली नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? तो कुमायूं हिमालय स्थित है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि काली एवं तीस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? काली और तीस्ता नदी के बीच की बात किया जा रहा है। तो right answer option number B हो जाएंगे नेपाल हिमालय स्थित है काली और तीस्ता नदी के बीच में। तो याद रखिएगा आप सभी कौन सा हिमालय है, नेपाल हिमालय है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। हिमालय का पाद प्रदेश निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हम सभी शिवालिक के नाम से जानते हैं, जो कि सबसे बाही पर्वत माला है शिवालिक। एडमंड हिलेरी तथा तेनजिंग नॉर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त की गई? तो ये उन्नीस सौ तिरपन में विजय प्राप्त की गई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। सेवराई पहाड़ियां कहाँ अवस्थित है फ्रेंड? रिपीट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप सभी। सेवराई पहाड़ियां तमिलनाडु में, अभी बता चुके थे, रिपीट हो गया क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। जहां पूर्वी घाट पूरे पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां स्थित हैं?
क्वेश्चन को समझिएगा, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। जहां पूर्वी घाट पूर्व पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां अवस्थित है? तो ये पहाड़ियां जो है फ्रेंड नीलगिरी की पहाड़ियां हैं। कौन सी पहाड़ी अवस्थित है, कौन सी पहाड़ी स्थित है? तो नीलगिरी की पहाड़ी है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि हिमालय पर्वत एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है फ्रेंड? तो ये स्थित है म्यांमार देश में। किस देश में है? म्यांमार देश में है अराकान योमा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है। तो देखिए भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी जो है फ्रेंड वो अपना कंचनजंगा है, ध्यान रखिएगा आप सभी। भारत की बात कर रहे हैं तो भारत में कंचनजंगा हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। तो right answer option number B हो जाएंगे, सतपुड़ा पहाड़ियां स्थित है नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में। तो याद रखिएगा आप सभी कौन सी पहाड़ी है, सतपुड़ा पहाड़ी। जैसे कि आप सभी ये देख सकते हैं ये क्या है, ये गुजरात का है और इधर से आपका दक्षिण भारत चलाते हैं। तो जैसे कि यहाँ जो है कि ऐसे यहाँ से निकलता है आपका क्या, नर्मदा नदी, और फिर यहाँ से ये निकलता है आपका ताप्ती नदी, और इसके बीच में जो पर्वत है वो कौन सा है, सतपुड़ा रेंज है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे सौंडिल पीक। सौंडिल पीक जो है फ्रेंड ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी जो कि असम राज्य में स्थित है नामचा बारवा पर्वत है। ये हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है पूर्व की ओर की। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है फ्रेंड? तो देखिए उत्तर प्रदेश राज्य का हिस्सा नहीं है, याद रखिएगा हिमालय पर्वत श्रेणी, जबकि उत्तराखंड, सिक्किम और हिमाचल प्रदेश का है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला की बात कर रहा है तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे अरावली। अरावली जो है फ्रेंड ये राजस्थान राज्य में स्थित है और सबसे प्राचीन पर्वत है, याद रखिएगा आप सभी।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो इससे पहले आपसे को बताए हुए थे कि अरावली का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है वो है गुरु शिखर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सहयाद्री या सहद्रा के नाम से भी जाना जाता है? तो पश्चिमी घाट को जाना जाता है, याद रखिएगा आप सभी। किस घाट को? पश्चिमी घाट को। आइए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। केटू के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन सी द्वितीय सर्वोच्च पर्वत शिखर है? कंचनजंगा है। केटू के बाद भारत का दूसरा सबसे सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये कंचनजंगा है और केटू प्रथम स्थान पे। केटू कहाँ पे है? तो आपका लद्दाख क्षेत्र में पड़ता है, ध्यान रखिएगा। केटू ये क्षेत्र में पड़ता है, लद्दाख क्षेत्र में पड़ता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये बन रहे हैं, कार्डेम पहाड़ियां जो है फ्रेंड वो कहाँ अवस्थित हैं? तो ये अवस्थित है केरल राज्य में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, गिरनार पहाड़ियां कहाँ स्थित है? तो right answer option number B हो जाएंगे, गुजरात में स्थित है। आप सभी सारा क्वेश्चन को याद करते जाइएगा, जितना क्वेश्चन आपको बता रहे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम्स के लिए। गारो खासियां और जंतिया पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? तो, तो ये देखिए किस राज्य में है, मेघालय राज्य में, और ये पूर्वी क्षेत्र का हिस्सा है। गारो खासी और जंतिया पहाड़ी मेघालय राज्य में है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो देखिए दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी जो फ्रेंड वो अनाईमुडी है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कौन सी चोटी है? अनाईमुडी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा निर्धारण करने वाली तीन पर्वत श्रेणियां हैं। Right answer option number A हो जाएंगे, खासी, पटकोई तथा आराकान योमा। ये तीनों पर्वत श्रेणी जो है फ्रेंड ये भारत एवं म्यांमार के बीच सीमा का निर्धारण करती है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारत के सबसे दक्षिण भाग में स्थित पहाड़ियां निम्न में से कौन सी है? तो right answer option number B हो जाएंगे कार्डेम। ये पहाड़ियां जो है फ्रेंड ये भारत के सबसे दक्षिण भाग में स्थित है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है।
तो Mahendragiri, option B right answer रहेंगे। महेंद्रगिरी जो है फ्रेंड ये पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सबसे सर्वोच्च शिखर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये है कि छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है पारसनाथ। फ्रेंड पारसनाथ जो है ये छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी, यानी ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, धूपगढ़ चोटी स्थित है, तो ये स्थित है सतपुड़ा रेंज में। कहाँ पे है? सतपुड़ा रेंज में स्थित है धूपगढ़ चोटी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कोडाई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है फ्रेंड? चलिए बताएंगे आप सभी किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है। तो ये स्थित है पलानी पर्वत श्रृंखला पे। Option number A right answer रहेंगे। क्वेश्चन क्लियर है? तो चलिए आज के इतना ही। आज की इस क्लास में हम सभी भारत के पर्वत से संबंधित 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किए हैं। अगर इस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है तो जहां तक है कि एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटेगा अगर पूछ लिया जाता है, क्योंकि जो भी सेलेक्टेड क्वेश्चन बन सकते थे सारा क्वेश्चन आपको करवा दिया गया है। तो चलिए आज के इतना ही। आज के क्लास कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में आपसे जरूर बताइएगा। अगर आज के क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा आप सभी। और मैथ्स का क्लास जो है कि गणित का क्लास आपको दिया जा रहा है डेली, जो कि अभी बेसिक से शुरू किया गया है। अगर आपका मैथमेटिक्स कमजोर है और बेसिक से अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप सभी बाय ऑल क्लासेस को जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अन्यथा लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बाय ऑल्स आपको सर्च करना है जाके यूट्यूब पे और उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बिल्कुल बेसिक से आपको क्लास दिया जा रहा है और एक एक चीज़ आपको क्लियर करवा दिया जाएगा ताकि सारा चीज़ आपको समझ में आए। तो आपसे जाके वहां से गणित को कवर कर सकते हैं, क्योंकि 10 से 15 क्वेश्चन मैथमेटिक्स से पूछा जाता है। तो आप सभी इसे जरूर कवर कर लीजिएगा, क्योंकि रिजल्ट बनाने के लिए एक एक नंबर काफ़ी होता है। तो चलिए मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई आप सभी करते रहिएगा और आज की इस क्लास को अपने दोस्तों में शेयर आप सभी जरूर कर दीजिएगा। इसका PDF आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल करवा देंगे, तो वहां से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा आप सभी। जय हिंद, वंदे मातरम।